नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन और अंशुमन लगाना चाहते हैं सच का पता, जहां पर अंशुमन बोल देते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए सुमन, मुझे अपने अतीत के बारे में जानना, पूरी जानकारी लेनी है कि आखिर मैं किसका खून हूँ और मेरे असली माँ बाप कौन है। तो वहाँ पर अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलता है, जहाँ पर होलिका दहन चल रहा होता है, लेकिन अंशुमन होलिका दहन नहीं करना चाहता क्योंकि वो अपने आप को इस घर का बेटा नहीं मानता है। जहाँ पर वो एक तरफ खड़ा होता है, काफ़ी मायूस होता है, उसके पास सुरभि आ जाती है, जहां पर बोल देती है कि हमेशा से होलिका दहन तुमने किया है अंशुमन, और अब की बार भी तुम ही करोगे क्योंकि तुम इस घर के बेटे हो, हम सब तुम्हें इस घर का वारिस मानते हैं, मतलब इस घर का बेटा मानते हैं, इस घर का अंश मानते हैं। लेकिन वहां पर अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर अब जो मामी जी होती हैं और सौरभ होते हैं वो मिलकर खेलने वाले हैं अंशुमन के साथ बहुत बड़ा खेल, जहां पर अंशुमन से पहले उसके अतीत के बारे में जानना चाहते हैं कि आखिर किसका खून है अंशुमन। तो वहां पर एक चाल चलने वाले हैं जहां पर पानी के अंदर कुछ मिलाकर दे देते हैं अंशुमन को, जहां पर पता चल जाता है सुमन को देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या वो पानी पीने से सुमन बचा पाएगी अंशुमन को, या फिर अंशुमन हो जाएगा सौरभ और मामी जी की चाल का शिकार।